इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। SBL Natrum Muriaticum Dilution anaemia से जुड़ी स्थितियों में दृढ़ता से संकेत दिया जाता है। ये थकान और थकावट के संकेतों को दूर करता है और शरीर में ऊर्जा के स्तर को बढ़ाता है। यह एक विरोधी भड़काऊ एजेंट के रूप में कार्य करता है और मलाशय की सूजन को कम करता है, जो मल त्याग के बाद गंभीर दर्द का कारण बनता है और इससे जुड़ी स्थितियों जैसे कब्ज और गुदा के संकुचन का इलाज करता है। ये ग्रंथि की सूजन के कारण गर्दन की सूजन को भी कम करता है और मधुमेह और अतिगलग्रंथिता से संबंधित बीमारियों में एक मजबूत संकेत है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मुख्य रूप से अनीमिया और सूजन से जुड़ी स्थितियों के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है। दो, इसका उपयोग दर्दनाक कब्ज और भूख न लगने सहित पाचन संबंधी विकारों के इलाज के लिए किया जा सकता है। तीन, बढ़ी हुई रक्त शर्करा को नियंत्रित करता है, जिससे भूख और प्यास में वृद्धि होती है। चार, फ्रंटल साइनस की सूजन का इलाज करता है और कंजेस्टिव सिरदर्द से राहत देता है। पाँच, मतली, उल्टी और दस्त के उपचार में प्रभावी। छह, श्रोणी क्षेत्र में तेज दर्द के साथ प्रसव पीड़ा और अनियमित मासिक धर्म को कम करने में मदद करता है। सात, छाती और दिल के संकुचन और तेज नाड़ी की दर से राहत देता है। आठ, तैलीय त्वचा और सिर की त्वचा पर सूखे दर्दनाक फुंसियों से होने वाली त्वचा की समस्याओं का इलाज करता है। नौ, छाले के साथ तेज बुखार और शारीरिक कमजोरी के इलाज में उपयोगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।